यह जो गाड आप देख रहे हैं इसलामी तारीख में इसको बड़ी इंपोर्टेंस हासिल है। जो मुसल्मान भी मक्का जाता है तो उसकी यह ख्वाहिश रहती है कि वह कम से कम एक मर्तबा इस केव का दीदार करे। क्योंकि जब पैगंबर मुहम्मद ﷺ अब्बू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के साथ हिजरत करके मदीना जा रहे थे तो मक्का के मुशरिकीन से बचने के लिए आप तीन दिन इस गार में ठहरे थे जिसका जिक्र कुरान की सूरह तौबा में भी मौजूद है। इस दौरानगार के दहाने पर मकडी ने जाल बुन दिया था। जब मुशरिकीन आपके कदमों के निशान का पीछा करते हुए यहां तक आए तो मकडी के जाल की वजह से उन्हें लगा कि यह तो वीरान है अंदर कोई नहीं हो सकता। इसलिए वह यहां से वापस हो गए। इस तरह अलाह ने आपकी हिफाज़त फरमाई।